बच्चों में बुखार और दर्द के लिए दी जाने वाली Calpol Paediatric Drop सबसे कॉमन मेडिसिन है। वैक्सीनेशन के बाद जब बेबी को बुखार और दर्द होता है तो उसके लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। ये एनाल्जेसिक और antipyretic medicine है। कैलपोल जनरली तीन तरह के प्रिपरेशंस में आती है। एक साल से कम एज वाले बच्चों को Calpol Paediatric Drop दी जाती है, जिसके एक एम एल में सौ एम जी पैरासीटामोल होता है। और एक साल से ज़्यादा एज वाले बच्चों के लिए दो तरह की calpol syrup आती है। एक में 120 एम जी पर 5 एम एल होता है, दूसरी में 250 एम जी पर 5 एम एल होता है। पैरासीटामोल बच्चे को कब देनी चाहिए, कितनी डोज देनी चाहिए और दिन में कितनी बार बच्चे को दे सकते हैं, इन सभी सवालों के जवाब आपको आगे इस video में मिलने वाले हैं, इसलिए video को एंड तक देखें। बच्चे का नॉर्मल टेम्परेचर एडल्ट से एक डिग्री फ़ारेनहाइट ज़्यादा होता है, इसलिए 101 डिग्री फ़ारेनहाइट को बच्चों में बुखार माना जाता है, बट 100 डिग्री फ़ारेनहाइट होने पर बुखार के लिए मेडिसिन दी जा सकती है। डोज की बात करें तो Calpol Paediatric Drops का जो आउटर बॉक्स होता है उसके ऊपर वैसे तो डोज का चार्ट बना हुआ होता है, बट उसके लिए बच्चे का वज़न पता होना ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों को उनके वज़न के हिसाब से डोज दी जाती है। 10 से 15 एम जी पर के जी के अकॉर्डिंग डोज कैलकुलेट करके दे सकते हैं। ये वार्निंग बॉक्स पर भी लिखी होती है कि हमेशा बच्चे के वज़न के अनुसार डोज दें। 10 से 15 एम जी पर के जी के हिसाब से इसे दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में दवाई देते हैं तो बच्चे को ओवरडोज हो सकता है और बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। ओवरडोज की वजह से बच्चे का लीवर डैमेज हो सकता है और एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं। एलर्जिक रिएक्शंस जैसे फेस पर सूजन आना, मुंह और गले में सूजन आना। गले में सूजन आने की वजह से बच्चे की सांस रुक सकती है, उसको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है और शरीर पर खुजली, दाने हो सकते हैं। इसलिए ओवरडोज होने का स्ट्रिक्टली ध्यान रखें। पहले वज़न चेक करें बच्चे का और फिर उसके हिसाब से चार्ट में देखकर दवाई दें और डोज के बीच कम से कम चार घंटे का गैप रखें। अगर चार घंटे का गैप नहीं रखेंगे तो भी ओवरडोज हो सकता है और 24 घंटे में चार बार से ज़्यादा डोज बिल्कुल नहीं दें। बोतल के साथ में जो ड्रॉपर आता है वो एक एम एल का आता है और उस पर अलग-अलग मार्किंग भी आती है, तो आप ड्रॉपर से इजीली सही डोज बच्चे को दे सकते हैं। देने से पहले बोतल को अच्छे से हिलाकर मिला लें और दवाई देने के बाद बोतल को टाइट बंद करके रखें। अगर 24 घंटे में आपने बच्चे को तीन या चार बार डोज दे दी है फिर भी बुखार ठीक नहीं हो रहा है तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं और आपने डॉक्टर को फिर भी नहीं दिखाया है तो तीन दिन से ज़्यादा दवाई बच्चे को नहीं दें। इससे बच्चे को काफ़ी ज़्यादा लीवर में दिक्कत हो सकती है, इसलिए ज़्यादा दिन तक बच्चे को अपने आप से दवाई नहीं दें। ये video केवल दवाई के बारे में जानकारी देने के लिए है, हमेशा डॉक्टर की एडवाइस से ही दवाई लें। Do subscribe the channel for more medicine and health related videos.